नमस्कार जेहन साथियों सेना भरती परिक्ष्या की तैयारी करने वाले यूओं के लिए विगत 2-2.5 साल का समय लगातार चिंता के दोर में गुजर रहा है इसी बीच आए दिन सोसल वीडिया पे कुछ ना कुछ ऐसी खबरें आ जाती है जिनसे यूओं को यह जो चिंता का सबब है यह और ज़्यादा बढ़ता जा रहा है आज आपसे एक गुजरिस रहेगी कि इस वीडियो के अंतक जरूर बने रहेगा क्यूंकि जो भारत सरकार का जो लोक सिकायत विवाग है उस पोर्टल की ओर से जो एक सिकायत हमने फौरवर्ड की थी Ministry of Defense को सेना भरती वे सेना भरती एक्जाम को लेके उसका रिप्लाइ हमें मिला है जिसमें हमने तमाम चिंताएं शेयर की थी सेना भरती एक्जाम रद से लेके हर एक वो एंगल जो हमें शेर करना था यूओं के हित में उसका जो जबाब मिला है वो इस वीडियो के माइदम से हमें आपके साथ साजा करूंगा लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि सोसल मीडिया पे या आपके वाटसप पे आपको एक ओडियो ज़रूर सुनने को मिला होगा यूटूब प्लेटफॉर्म पे ये ओडियो वाइरल हो रहा है इस ओडियो में सेना भरती एक्जाम के रद होने की 99.99 रद होने की जो परसंटेज है जो रेशियो है वो बताया जा रहा है हालांकि किस सोर्च के मादम से ओडियो आ रहा है ये तो जो ओडियो वाइरल करने वाले है वो ही लोग जाने है हो सकता है उनके किस सोर्च के मादम से उनको ये जानकारी मिली होगी क्योंकि विगत एक महिने से लगातार सोसल मीडिया, यूटूब, प्लैटफर्म, ट्विटर सब जगे एक्जाम रद होने को लेके एक धड़ा अपने अपने विचार दे रहा है वाइरल ओडियो में कोट जाने की भी बाते कही जारी है, उनका एक्जाम होगा लेकिन कोट के मादम से तो आपको बता देगी हमारी और से जो कोट की प्रोचिस्टर से वो पूरी कर ली गई है अब आपको बताएं, आपको भी पता होना चाहिए कि देश में जितने भी हाई कोट है, सुप्रीम कोट है, उनकी छूटियां चल रहे है सुप्रीम कोट में 12 जूलाई तक छूटियां है, उससे पहले देश में उनी मुद्दों के उपर सुनवाई की जा सकती है, जो बहुत ज्यादा चर्चाओं में है अब हम यह नहीं कहेंगे कि यह मुद्दा चर्चा में नहीं है, यह सबसे ज़्यादा चर्चा में लेकिन यह बिल्कुल हमारी बदनशी भी है, या सिस्टम की बदनशी भी कहें, यह अलग बात है लेकिन हमारी ओर से जो परकिरिया है वो complete कर ली गई है और जुलाई के परतम सब्ता में इसके दायर होने की संबावने बताई जा रही है साथ साथ वाइरल ओडियो में जो बाते हैं उसमें मुख्य बात यही है कि आर्मी एक्जाम है वो रध हो जाएगा और इसको लेके भार सरकार जल्दी गोशना करेगा आपको बता दें कि आर्मी हेड़कॉर्टर को जो हमने एक RTA लगाई थी हालांकि उस RTA का अभी हम आपके साथ विश्वलशन शेर नहीं करेंगे क्योंकि उस RTA का जल्दी हमें जो रिप्लाई मिला है वो हमने डिफेंस एक्सपर्ट को बेजा है वहां से उस RTA का सही तरीके से ट्रांशलेट होने के बाद जो जो बातें आएगी वो आपके साथ शेर करेंगे लेकिन उप्री उप्र की बातें आपको बता दें कि शेना भरती का एक्जाम जो है वो अब केवल और केवल भारत सरकार के हातों में है ये एक्जाम कंड़क्ट करवाना ये RTA में साथ सेना मुख्याले के और से लिखा गया है आईए अब बात करतें भारत सरकार के लोग सिकायद विभाग की और से जो हमें जवाब मिला है वो पूरी की पूरी जानकारी आपके साथ साजा करते हैं बात सरकार के लोग सिकायद विभाग पोर्टल पे हमने ये सेना भरती से जुड़ी जो समश्या हैं ये Ministry of Defence को forward की इसक्रिमिन के उपर आप देख रहे हैं हमने लिखा क्या कि हमने कहा कि एक्जाम जो है वो एक साल से अधिक समय से लगातार पेंडिंग की स्तती में है समंधित विभाग की ओर से हमें एक्जाम को लेखे 2021-2021 से लेके अभी तक किसी भी परकार की जानकारी भी नहीं मिल रही है साथ साथ हमने लिखा कि इस देर एनी पोसिबिलिटी टू कैंचल दे एक्जाम परमानेंटली जो आपका मुखे बिंदू है कि क्या आर्मी का एक्जाम रद हो जाएगा हमने ये लिखा कि इसकी कितनी संभावनाएं है अगर एक्जाम कंड़क्ट नहीं किया जा रहा है हम बहुत ज़्यादा चिंता के दोर में है हम अपने भविश्य के बारे में दिन परति दिन चिंता में है हमने लिखा कि इसके उपर हमें कलियर एंड कलियर बात आपकी ओर से मिलनी चाहिए क्योंकि लगातार हम जो चिंता के जो दोर है उसमें बहुत ज़्यादा निरासा के इस्तती में चले गया है अब आपको जो जबाब मिला है वो आप तक बेजते हैं वो आपको दिखाते हैं शेयर करते हैं अब जो लोग सिकाईती विपाग है बारत सरकार की ओर से सेना भरती एक्जाम सेना भरती को लेकि क्या रिप्लाई मिला है उन्होंने लिखाय कि विट रेपरेंस और तो योर ग्रिवेंस इन मिनस्ट्री तो डिफेंस इन्हों ञाड़ सेना लिफिँ करते हैं अब मैं इसका आपको ट्रांसलेट करके बता देता हूँ, इसमें लिखा क्या गया है, कि आपको सुजित किया जाता है कि सस्तर बलों की शेने भरती जो परिक्षा है, उसको COVID-19 महामारी के आदार पे रोका गया था, उसने लिखा है कि परिक्षा के आदार पे आयोजित जो की लिखी गई है, उन्होंने लिखा कि एक बार इस्तिति इस्तिर हो जाने पर भरती के लिए आयोजित होने वाली सामान्य प्रिक्षा या सामान्य भरती जो परकिरिया है, इसकी नई तारिकी पूश्टी बेहद जल्दी की जाएगी, और सभी जो परभावित उमीदवार है, उनको सुचित भी कर दिया जाएगा, अधिकारियों से समधित अधिकारी का जो नाम है, जिन्होंने इसके बारे में हमें सुजाव वेजा है, वो कैप्टेन आईयन शांतुन शर्मा, निर्देशक एजी, जो आप स्क्रिन के उपर देख पा रहे हैं, देखे आर्मी एक्ज जरूर सामने आते हैं, और ये भी बात है कि अगर आप एक्जाम कंड़क्ट करवाने वाले हैं, तो अब करवा क्यों ने रहे हैं, क्योंकि सारी की सारी इस्तिक कलियर है, और इसी से जोड़के अलग-अलग बाते सामने हैं, अगर में एक्जाम को लेके, तो हम आपको बता है कि दोनों को लेके नई तीत्राइं जल्द ही जारी कर दी जाएंगे और हम इससे डुपर जो भी है वो युगाँऑ को सुचित कर देंगे निसा साथ अब आपके एक्जाम की कंडिशन को मेरे आपको बताया है कि आटि-े में इसाब लिखा गया है कि भारत सरेकार इसके के लगातार हमारी नज़रे बनी हुई है उमीद है कि के अंदर सरकार इसको लेकर जो केविनेट मेटिंग लेकर आ रही है जो टूर अब ड्यूटी प्लान को लेकर हो सकता है इसके परश्चात इसके ऊपर किसी ना किसी परकार से निरने लिया जाएगा और साथ साथ आपको जिसा निरंतर जारी रहा है क्योंकि जो जो संबावनाय हैं लेगली हम तरीके से जा रहे हैं आंदोलन अगर किसी परकार का होता है उसमें हमने आपके युओं के हित में काम किया है और लेगली तरीके से हमारी ओर प्रोसीडर से वो कम्लेट कर लिआ गका यह डेट आएगी हम आपके साथ जरूर साजा करेंगे इस वीडियो से लिलिटिव जो भी आपके सुजाव है कमेंट सेक्सिन इस्टाग्राम हैंडल या मेल के माधिम से जरूर भेजिएगा बाकि यह जो हमारी और से जो दाइर की गई है अपिल इस लिलिटिव जो भी आपको औ पूर आपके सुजाव है हमें बेजिएगा हम वापस इसको रियापील में डाल रहे हैं आप देख रहे हैं अपने मेजमान धने इसको दीज़े जाज़त वीडियो के अंतक बने रहने के लिए पूरे एडियार्मी पॉइंट परिवार का दिल से शुक्रिया मिलेंगे को औ हिन जेवार शुक्रिया